हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टो माई चैनल फ्रेंड्स आज हम आपका बहुत बहुत स्वागत अपने चैनल के माध्यम से करते हैं और ये कामना करते हैं कि आप हमेशा स्वस्त रहें फ्रेंड्स आज की रिमेडी बहुत ही खास और इफेक्टिव है इस रिमेडी के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि आप अपने चेहरे से पिंपल को कैसे समाप्ट कर सकते हैं दाग तथा जो जहाईयों के निशान हैं उनको कैसे आप समाप्ट कर सकते हैं इस रिमेडी का परयोग करके आप अपने चेहरे को चमकदार और गोरा बना सकते हैं फ्रेंट्स आगे बढ़ने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट मेरा एक निवेदन यदि आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीन मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बाजू में बने वेल आइकन को जरूर आन कीजिए ताकि मैं जब भी को पहली और इंपर्टेंट चीज है वह है नीम की पत्ति फ्रेंट्स नीम की पत्ति में एंटी फंगल्स गुर पाया जाते हैं ऐसे ऐसे आवसदिये गुर पाया जाते हैं जो आपको पिंपल्स से अमेशा के लिए छुटकारा दिलाने के लिए बहुत ही बेनिफिस्यल होते ह नीम की पत्ती का आपको पीष करके पेस्ट तैयार करना होगा, ये देखे हमने पेस्ट लिया हुआ है, इसका पेस्ट आप कम से कम आधा चम्मचिस में लेंगे, और second चीज जो आपको लेना है वह है एलो विरा जेल, प्रेंट्स, एलो विरा जेल जो होता है, आपके स्कीन के पास एलोवेरा का प्लांट है तो उसका भी जेल आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं एलोवेरा जेल किया हो सकता है आपको मात्र आधा चमबच होगी और इसके अत्रिक जो आपको next ingredient लेना है वह है तर्मरिक यानि हल्दी पाउडर तर्मरिक की विशेष्टा तो आप जानते हैं कि ये आपकी इसकीन के लिए कितना लाप्रद होता है इसकी मात्रा आपको इसमें एक चुटकी के आसपास रखनी है और एक चीज इसके अद्रिक जो आपको लेना है वह है बेशन बेशन आपको चने का लेना होगा क्योंकि चने के बेशन में ऐसे प्राप्रिक पाय जाते हैं जो आपको चहरे पर चमक लाने के लिए बहुत ही बेनिफिशर होते हैं अब इन सबी चीजों को आप रोज वाटर के माध्यम से मिक्स करेंगे रोज वाडर से जो होता है आपके इसकीन का जो मैल और गंदगी है वो बहार आता है आपका इसकीन मुलायम होता है रोज वाडर की आपको आव सकता इसमें मात्र एक चम्मच होगी अब इन सबी चीजों को आपस में भली भात मिक्स करेंगे अब आप देख पा रहे हैं कि यह आपका नुस्खा आपकी रिमेडी बन करके बिल्कुछ पर जा रहा है आपको इसका प्रयोग कैसे करना है आईए हम आपको बताते हैं आप इसे फिंगर के माध्यम से लेंगे और अपने पूरे चेहरे पर इसे अपलाई करेंगे इस तरीके से मोटा लेयर लगा करके आप कम से कम इसे 20 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे 20 मिनट के उपरां इसे नार्मल वाटर से धो करके साब कर लेंगे इसका प्रयोग आपको मात्र सब्ताह में दो बार करना होगा अगर नियमित रूप से आप इसका प्रयोग करते हैं तो आपको मुहसों से यानि पिंपल से छुटकारा मिलेगा दाग धब्बे तथा जहाईयों से छुटकारा मिलेगा और आपका चेहरा चिकना गोरा तथा चमकदार होगा फ्रेंट्स अगर आपको मेरी यह वीडियो पसंद आए तो क्रिप्या लाइक सेयर और कमेंट जरूर कीजिए फिर मिलते हैं नेस्ट वीडियो में एक नई जानकारी एक नई सुब कामना के साथ तब तक के लिए टेक केर आएं बाई बाई फ्रेंट्स